सरकार बनते ही पहले किसान निधि पास किया है Modi ने, कह रहे हैं मैं किसान के हितैषी हूँ भाई।
कुछ होता नीचे तो नीचे नीचे कुछ होना चाहिए ना। ऊपर से तो लाखों करोड़ों आते हैं पैसे, किसान की जेब में कुछ आना चाहिए ना।
क्या केंद्र सरकार ही किसानों के लिए काम करेगा? राज्य सरकार क्या घंटा बजाने के लिए बैठा हुआ है? कोई भगवान के रूप में आकर शैतान बनकर देश में और एक तरीके से पूरा माहौल बिगाड़ने की कोशिश करे। एजेंडा में और kisan andolan में बहुत बड़ा फर्क होता है। क्लियर कट बोलता हूँ, चाहे ये आंदोलन कर लें, कुछ भी कर लें।
एमएसपी ये केंद्र सरकार के अधीन है, समवर्ती सूची का विषय है या राज्य सूची का विषय है?
तो झूठ बोला था आम आदमी पार्टी ने, झूठ बोला था, बोलो झूठ बोला था, आप विरोध करोगे।
kisan andolan को लेकर के पिछली बार आपने देखा था किस तरीके से दो बार किसान जो है दिल्ली कूच के दौरान में कितना प्रदर्शन के लिए उग्र हो गए थे। ऐसे में फिर से एक बार को हाईकोर्ट ने आदेश दे दिया है कि ये शंभू बॉर्डर जो है इसको खोल दिया जाना चाहिए। दोनों सरकार को ये निर्णय दिया है कि ये जो पंजाब सरकार है और ख़ासतौर से हरियाणा सरकार, ये दोनों सरकार की जिम्मेदारी है कि जो 500 किसान आज भी बैठे हुए हैं उनको एक तरीके से रास्ता दे देना चाहिए, खोल देना चाहिए। अब इस पर सरकार के लिए एक हफ्ते का वक्त दिया है। आम जनमानस सीधे जुड़ते हैं, क्या कहेंगे भाई साहब? किसान कह रहे हैं दिल्ली कूच करेंगे, खुशी का माहौल है।
आएंगे, उनका दिल्ली है, वो आ सकते हैं दिल्ली में, क्यों नहीं आ सकते?
हाँ हाँ,
ये भारत किसान, भारत ही किसान
भारत है, कहीं भी जा सकते हैं, किसान है, हम भी किसान हैं, हम भी आ गए दिल्ली में।
सरकार बनते ही पहले किसान निधि पास किया है Modi ने, कह रहे हैं मैं किसान के हितैषी हूँ भाई।
कुछ होता नीचे तो नीचे नीचे कुछ होना चाहिए ना। ऊपर से तो लाखों करोड़ों आते हैं पैसे, किसान की जेब में कुछ आना चाहिए ना। हमें नहीं मिलता है, हम खुद
दो हजार नहीं जा रहे हैं आपके पास?
दो हजार नहीं मिलता है हमको भी।
कहाँ के किसान हैं आप?
हम महाराष्ट्र के,
तो महाराष्ट्र के किसान क्यों नहीं आए यहाँ पे बॉर्डर पे बैठने के लिए?
हमारे पास दूसरा काम है ना, काम काम रहते उधर, दूसरे काम करने पड़ते हैं।
हाँ
यहाँ पे आके क्या करेंगे?
हाँ, तो जो बैठे हैं इनके पास काम नहीं है क्या?
कौन से ये ये दिल्ली से पास है, ये इनके हमारे यहाँ पे एमएसपी लागू नहीं है। हम डायरेक्ट जाते हैं खेत, डायरेक्ट जाते हैं मंडी में, माल बेचते हैं। मैंने खुद बेचा है माल, मुझे पता है।
तो Modi तो कहते हैं कि हमने धान पे देखिए एमएसपी की गारंटी दे दी।
तो Modi जी आए, Modi जी क्यों नहीं आए महाराष्ट्र में?
भाई साहब क्या कहेंगे?
मैं मैं जवाब देना चाहूँगा। इन्होंने बोला कि आय दुगनी कर देंगे।
हाँ।
एमएसपी पे धान पर जो सामान्य रेट था 2013 से 14 तक के बीच में तेरह सौ दस रुपये, आज जो चल रहा है तेईस सौ रुपये चल रहा है। धान पर जो चौदह में था वो तेरह सौ पैंतालीस, आज तेईस सौ बीस रुपये चल रहा है। ज्वार पर पंद्रह सौ रुपये था, आज तैंतीस सौ इकहत्तर रुपये, डबल रेट है, ठीक है। बाजरा पे बारह सौ पचास रुपये था और आज छब्बीस सौ कुछ रुपये है, ठीक है। रागी पे आप आइए पंद्रह सौ रुपये था, आज जो एमएसपी दे रहे सरकार बयालीस सौ नब्बे रुपये दे रहे हैं। मक्का पर तेरह सौ दस रुपये था, आज सरकार बाईस सौ पच्चीस रुपये दे रही है। तूर दाल पर तिरालीस सौ रुपये था, आज सरकार साढ़े सात हज़ार पचास रुपये दे रही, पचहत्तर सौ पचास रुपये। सूरजमुखी पे सैंतीस सौ रुपये था दो हज़ार तेरह से पहले और आज की सरकार बहत्तर सौ अस्सी रुपये दे रही है। डबल इनकम हो गया, आप बताइए।
पहली सरकार पहली सरकार ऐसी है कि जब सत्ता में आती है तो किसानों को सम्मान निधि की बात करती है कि दो दो हजार रुपये खाते में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। इनको नहीं मिला, इनका मुझे नहीं पता क्या बोल रहे, सच बोल रहे, झूठ बोल रहे या गलत बोल रहे, मुझे नहीं, इनका नहीं पता।
भाई साहब कह रहे हैं महाराष्ट्र के किसान है यार।
हाँ, पर मैं प्रयागराज से हूँ, मैं भी किसान हूँ, प्रयागराज में भी किसानी होती है, ठीक है, हमें भी मिल रहा है, हमारे यहाँ मिल रहा है। और दूसरा, पहला प्रधानमंत्री ऐसा है जो 80% फसल पे बीमा दे रहा है। पहला प्रधानमंत्री ऐसा है जो किसानों की बात करता है। पहले जो आत्महत्याएं होती थी उनको कम करने का जो काम किया वो नरेंद्र Modi ने किया है। किसानों की आय दुगनी करने की बात की थी, नरेंद्र Modi ने एमएसपी के द्वारा किया। पहले आपको 4 फसलों में मिलता था, आज 12 से 15 के आसपास फसलों पर एमएसपी दी जा रही है। ये नरेंद्र Modi की सरकार है, हर किसी के साथ न्याय होता है। अन्याय तो उस समय होता था कि 26 किसान गए थे संसद के बाहर, उन्नीस सौ छिहत्तर अठहत्तर की बात है, संसद के बाहर गए थे एमएसपी और उसके लिए प्रदर्शन करने के लिए। वहाँ की स-, जो सरकार सेंट्रल में बैठी थी उन्होंने गोलियां चलवा दिया था, 26 के 26 किसान मारे गए थे। झूठ की सब फैक्ट्री देखो कि वहाँ पर kisan andolan कर रहे हैं, सरकार किसी भी तरीके से ना कोई लाठीचार्ज करने के लिए तैयार है। क्यों? क्योंकि वो किसान है, देश के अन्नदाता है और हम अन्न-, अन्नदाताओं की इज्जत करते हैं और हमारे लिए भगवान है। पर यह नहीं है कि कोई भगवान के रूप में आकर शैतान बनकर देश में और एक तरीके से पूरा माहौल बिगाड़ने की कोशिश करे और बोले कि जी हम kisan andolan कर रहे हैं। एजेंडा में और kisan andolan में बहुत बड़ा फर्क होता है। और वो जो kisan andolan कर रहे हैं वो एक तरीके से किसी पार्टी के कार्यकर्ता बन के एक एजेंडा चला रहे हैं। जब चुनाव का टाइम आता है तो उस टाइम पे वो लोग kisan andolan स्टार्ट कर देते हैं और जब चुनाव खत्म हो जाता है तो kisan andolan खत्म। कहीं का kisan andolan नहीं है। मध्य प्रदेश जो पिछड़ा राज्य होता था गेहूं के उसमें, और आज मध्य प्रदेश पूरे देश में सबसे अव्वल नंबर पे गेहूं सप्लाई कर रहा है। जो पंजाब देश में किसान में सबसे आगे होता था, आज वो सबसे पिछड़ा हुआ पड़ा है। महाराष्ट्र में मैं बताता हूँ, महाराष्ट्र के किसान ज्यादा खुश हैं, महाराष्ट्र के किसान खुश हैं।
भाई साहब महाराष्ट्र के
ये कह रहे bjp हार गई, किसानों ने हराया क्या? या किसानों ने हराया? ऐसा कोई चर्चा है?
जो है वो किसान ही है।
आई, देखिए, सबसे बड़ी बात है कि एजेंडा जो चलाया जा रहा है इस देश में कि चुनावी मा-, चुनावी जीवी किसान बन के इस देश में घूम रहे हैं और इस देश को जनता को समझ आ रहा है ना। इनके संग राजस्थान है, ना मध्य प्रदेश है, ना महाराष्ट्र है, ना उत्तर प्रदेश है, ना कोई राज्य है, सिर्फ एक अरे सर दूर क्या है, जब आंदोलन अपने हक की लड़ाई होती है तो लोग पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं।
भाई साहब कह रहे दूर है, महाराष्ट्र दूर है इसलिए नहीं आ पा रहे हैं।
आज़ादी की लड़ाई में, आज़ादी की लड़ाई में लोग पता नहीं कहाँ कहाँ से लाठी खाने के लिए आ गए थे। और अब की आपके हक की लड़ाई है ना, अगर नरेंद्र Modi कोई आपके संग अत्याचार कर रहे हैं तो पूरा देश आपके साथ खड़ा होता है। अगर kisan andolan हो रहा था, आप बताइए कि इस देश में क्यों फसलों की कमी नहीं हुई?
किसी सब्जी की कमी नहीं हुई, फलों की कमी क्यों नहीं हुई? क्योंकि kisan andolan करने वाले चुनावजीवी हैं और वो चुनाव के हिसाब से माहौल सेट करते हैं कि आज हरियाणा, मध्य प्रदेश कहीं का चुनाव है तो जी आओ हम kisan andolan कर रहे हैं। जैसे चुनाव खत्म, फंड बंद, फिर बैठ जाएंगे कहीं साइड में, चुनाव स्टार्ट, फिर आ जाएंगे। ये किसान अगर होते तो देश की 140 करोड़ जनता सपोर्ट करती। ये चुनावी जीवी किसान है और क्लियर कट बोलता हूँ, चाहे ये आंदोलन कर लें, कुछ भी कर लें, नरेंद्र Modi कल भी सम्मान निधि दे रहे थे और आज भी सम्मान निधि देंगे और परसों भी देंगे। और सब किसानों को जो चीज़ें मिलनी चाहिए, उनके हक का जो चीज़ें वो नरेंद्र Modi सरकार दे रही। चौदह राज्यों में आपकी सरकारें हैं इंडिया गठबंधन की, उन चौदह राज्यों में आप मुझे बताइए कि rahul gandhi, MamtaBanerjee, अरविंद केजरीवाल, अदर जितने भी नेता हैं, आप बताइए उन्होंने किसान के लिए कौन सा योजना निकाला है, कौन सी चीज़ें उन्होंने अच्छे काम किए हैं। दिल्ली के किसानों का उठाइए ना, क्या केंद्र सरकार ही किसानों के लिए काम करेगा? राज्य सरकार क्या घंटा बजाने के लिए बैठा हुआ है, मलाई खाने के लिए बैठे हुए? किसान आंदोलन, किसान उनसे क्यों नहीं सवाल पूछे? एमएसपी पे कानून लाने का आम आदमी पार्टी ने, भगवंत मान ने बोला कि हमारी सरकार बनेगी, पहला कैबिनेट में हम एमएसपी लागू करेंगे। क्या हुआ, वो नहीं लागू क्यों किया, क्यों नहीं किया? सवाल तो बहुत सारे हैं, जवाब सिर्फ इतना है कि हम किसानों की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम किसानों की लड़ाई लड़ रहे हैं और वो किसानों की लड़ाई फर्जीवाड़ा लड़ रहे हैं, उसके अलावा कुछ नहीं लड़ रहे।
क्या कह रहे थे भाई साहब?
नहीं नहीं, एमएसपी ये केंद्र सरकार के अधीन है, समवर्ती सूची का विषय है या राज्य सूची का विषय है?
तो झूठ बोला था आम आदमी पार्टी ने, झूठ बोला था, बोलो झूठ बोला था, आप विरोध करोगे? आम आदमी पार्टी अरविंद केजरीवाल ने झूठ बोला था, नहीं बोला था? आपने उनका घर क्यों नहीं घेराव किया? आप उनके खिलाफ भी प्रदर्शन करिए ना। लोकतंत्र में सबके खिलाफ प्रदर्शन करने का अधिकार है। आप Modi के खिलाफ कर रहे हैं तो अरविंद केजरीवाल के खिलाफ क्यों नहीं कर रहे हैं? rahul gandhi के खिलाफ क्यों नहीं कर रहे? आप जब सबके वो है तो नेताओं के खिलाफ आप नेता चुन कैसे रहे हैं कि ये नेता हमारे समर्थन में, ये नेता अलग है, ये नेता अलग है? ऐसा थोड़ी ना चलता है कि आप अपने हिसाब से अपना नेता तय करेंगे तो इसका मतलब कि एजेंडा तय हो रहा है। आप विरोध किसका कर रहे हो? सिर्फ एक व्यक्ति का कर रहे हो। आप मुझे समर्थी ये वो सारा बता रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं ये कह रहा हूँ जिसने झूठे वादे किए उसका क्या, उसका क्या है?
उसका क्या, उसका क्या?
पंद्रह लाख कहाँ है फिर? पंद्रह लाख कहाँ है?
आप किसान से पंद्रह लाख पे चले गए। हाँ
तो ये बोले ना झूठे वादे किए, तो Modi जी ने भी झूठे वादे किए। हम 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 Modi जी के विरोधी नहीं है, पहली बात तो ये जान लीजिए। हम क्या Modi, हमने भी वोट Modi जी को ही दिया है 2014 में, 19 में दिया है। हम उनके विरोधी नहीं है, हम बस कह रहे हैं कि हमको जो हमारा जब बारिश ज़्यादा होती है,
अच्छा, किसानी आप क्या करते हैं जिस जिसमें एमएसपी आप चाहते हैं महाराष्ट्र वाले, हाँ, जिसमें Modi नहीं दे पा रहे हैं?
हम महाराष्ट्र में हम हमारे यहाँ पे सबसे ज़्यादा आता है मौसम्बी, कपास, गेहूँ। और वहाँ पे जो होता है कि अभी वहाँ पे दुष्काल को क्या बोलते हैं, यहाँ पे दुष्काल गिरा था वहाँ पे अभी तो हाँ।
कह रहे कह रहे और चीजों पे तो नहीं दे रहे हैं।
किसान से भी दो मिनट में बड़े चौड़े में आए, पंद्रह लाख नहीं दे रहे हैं। आप भाजपा के किसी लोग अरे संकल्प पत्र में दिखाइए, कहीं उन्होंने लिखा हुआ कि हम सरकार में आएंगे तो हर व्यक्ति को पंद्रह पंद्रह लाख देंगे। मजाक के पात्र बनते क्योंकि व्हाट्सएप पे पढ़ लेते हैं। व्हाट्सएप पे आ गया दो करोड़ रोजगार, व्हाट्सएप पे आ गया पंद्रह लाख।
आपने तो व्हाट्सएप पे देख के दिया, आपने व्हाट्सएप पे देख के बताया अभी।
मैं ये कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ, हमने भाई सुनो एक सेकंड, मैं ये कह रहा हूँ नरेंद्र Modi का जो
हमने पंद्रह लाख के लिए वोट नहीं किए।
सुनिए, नरेंद्र Modi ने जो पंद्रह लाख की चर्चा की उसमें यह बोला कि जो घोटालेबाज जिसका समर्थन कर रहे हो, जिसको तुमने जिताया, उन्हीं के पंद्रह लाख की बात की जा रही है। ये बोले कि rahul gandhi भ्रष्टाचारी है कि नहीं है, ये बोले कि शरद पवार भ्रष्टाचारी है कि नहीं है। जिनको ये लोग जिताने की कोशिश कर रहे हैं उन्हीं के पंद्रह लाख की बात की जा रही है कि उनका इनकम अगर इस देश में आ जाएगा तो हर व्यक्ति के हक में पंद्रह लाख आ सकते हैं। कहीं कोई वादा नहीं है। ये झूठा व्हाट्सएप का यूनिवर्सिटी का ज्ञान लेकर और यहाँ बोलने के लिए तैयार है, बड़े उत्साह से बोल रहे हैं, बड़े उत्साह से।